वंस अगेन आज मार्केट ट्रेंडिंग होते होते नॉन ट्रेंड रह गया। हमारा एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा था कि मंडे को मार्केट ट्रेंड हो सकता है, ट्रेंडिंग हो सकता है। फर्स्ट हाफ तक ट्रेंडिंग का बहुत सारा सिग्नल तो इसने दिखा भी दिया था। बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों ही बहुत सिमिलर PRICE ACTION के आसपास आ चुका था, फेयर वैल्यू गैप्स को ले चुका था। आप देखोगे निफ्टी भी कहीं ना कहीं फेयर वैल्यू गैप से ही घुमा है, तो दोनों चीज़ें बिल्कुल हो चुका था। लेकिन वही वही सीन लास्ट आवर के आसपास लास्ट पे जाके मार्केट फिर से वी शेप एक रिकवरी दे दिया। तो ठीक है, प्लान को बार बार हम चेंज करेंगे नहीं, लेकिन ट्रेंडिंग डे बहुत जल्दी एक आने वाला है, हम ये ट्राई करते रहेंगे। ऐसा ही होता है, क्या होता है ना, मैं आपको ट्रेडिंग का एक सच्चाई बताता हूँ, किसी को पता नहीं होता हंड्रेड परसेंट कब क्या होने वाला है, ठीक है। I am so sorry, बहुत पटाखे फोड़ रहे हैं शायद मोहल्ले में। एनीवे, हाँ, किसी को पता नहीं होता एग्जैक्टली क्या होने वाला है, लेकिन सब कुछ एक प्रोबेबिलिटी है। तो क्या होता है ना, ट्रेंडिंग डे का हम एक्सपेक्टेशन रखते हुए मार्केट को ट्रेल कर रहे थे, यहाँ पे जाकर ट्रेलिंग एसएल हिट हो जाता है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट दिन भी ऐसा होगा, कोई बात नहीं। जिस दिन नहीं होना होगा उस दिन आप इतना अच्छा रिस्क रिवार्ड कमा लेंगे कि आपको इस तरह का दिनों के लिए आप रेडी हो जाएंगे, ठीक है। तो यही होता है मार्केट में ट्रेडिंग का सच्चाई, ऐसा कोई hundred percent sure shot guaranteed return strategy नहीं होता है, ठीक है। तो हम फिर से कल तो छुट्टी है ट्यूसडे को, वेडनेसडे को हम फिर से मार्केट में उसी तरीके से प्लान करेंगे। पहले इमीडिएट देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे अपसाइड के लिए क्या पड़ा हुआ है। देखिए अपसाइड में मार्केट के पास 44,000 जो 050 वाला लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमिलर प्लान ऑफ एक्शन मेरा वही होगा, इसके ऊपर जाके कैंडल क्लोज करेगा और उसके बाद निकलेगा तो मैं आधा क्वांटिटी बाई करूंगा, वो भी पूरा नहीं, because top में बाइंग ये मेरा स्टाइल नहीं है, ठीक है। अच्छा, फ्लैट ओपन होकर ये ऊपर का बता दिया, फ्लैट ओपन होकर ऊपर गया, ये सारे लेवल्स को तोड़ रहा है, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, उल्टा मैं बेयर ट्रैप, बुल ट्रैप या फिर लिक्विडिटी ग्रैब में देखूंगा। अच्छा, फ्लैट ओपन हुआ, तुरंत नीचे आया, तो तुरंत नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे लिक्विडिटी पड़ा हुआ है 43, ये देखिए मैं आपको क्लियरली यहाँ पे दिखा देता हूँ मैनेज करके। यहाँ पे एक लिक्विडिटी पड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक लिक्विडिटी पड़ा हुआ है। अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नीचे आता है तो ये लिक्विडिटी के नीचे जैसे निकलेगा मैं एक बार शॉर्ट करना पसंद करूंगा, थोड़ा ऊपर एसएल देके। सेकंड टारगेट, फर्स्ट टारगेट मेरा ये वाला लिक्विडिटी का हो जाएगा। उसके बाद मैं फिर से ट्रेलिंग करता रहूंगा एक ट्रेंडिंग डे का एक्सपेक्टेशन से। अगर फिर से आज जैसा लास्ट दिन जैसा घूम जाएगा, कोई बात नहीं, घूम जाएगा, कोई नहीं, फिर से हमारा ट्रेलिंग, ट्रेलिंग एसएल हिट हो जाएगा। पॉकेट से तो कुछ नहीं जा रहा है, कुछ ना कुछ तो आ रहा है, लेकिन जिस दिन भी देगा ट्रेंडिंग वाला उस दिन क्या होगा, इतना देगा कि आने वाले 10 दिन का पैसा एक दिन में लेके जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होकर नीचे का और ऊपर का। अच्छा, बैंक निफ्टी पे आप मान लेते हैं कि गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है। गैप अप अगर डायरेक्टली 44,055 के ऊपर ओपन हो रहा है, मैं थोड़ा सा देखूंगा, अगर वहां पे मुझे कोई प्रॉपर PRICE ACTION दिखेगा तो ही मैं बाई करूंगा, अदरवाइज इग्नोर करूंगा, बिकॉज नीचे में इंबैलेंस पड़ा हुआ है अभी भी बैंक निफ्टी के पास, तो वो बड़ा रैली में एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं उस तरह से, ठीक है। अच्छा ठीक है, छोटा मोटा गैप अप ओपन होता है 44,055 के आसपास, वही plan of action, candle close करेगा तो देखूंगा, अदरवाइज कोई भी लिक्विडिटी ग्रैब या फिर बुल ट्रैप सेटअप मुझे मिल जाएगा तो मैं यहाँ पे एक बार शॉर्ट कर दूंगा। ओके, अब मान लेते हैं गैप डाउन ओपन हो जाता है, similar kind of story, gap down open होगा, कहाँ पे ओपन होगा, क्या ये लिक्विडिटी के नीचे ओपन हो रहा है 43,670 के नीचे, अगर इसके नीचे ओपन हो रहा है तो कुछ कर नहीं सकते, सेकंड हाफ में हम ट्रेड करेंगे। अगर इसके ऊपर ओपन हो रहा है, सिमिलर काइंड ऑफ प्लान मेरा वही रहेगा, एक कैंडल क्लोज करके जैसे नीचे निकलेगा मैं ट्रेल करता रहूंगा, अदरवाइज एक और सेटअप आ सकता है जिसे लिक्विडिटी ग्रैब सेटअप हम कहते हैं। अगर यहाँ पे कोई ग्रैब वाला हमें सिनेरियो देखने को मिलता है तो हम छोटा सा क्वांटिटी से बाई कर सकते हैं गैप फिलिंग तक का टारगेट के लिए वन इस टू टू के आसपास आपको मिल जाना चाहिए, ठीक है। ये मेरा प्लान ऑफ एक्शन होगा। बैंक निफ्टी में ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे प्लान को। लॉन्ग टर्म का प्लान मेरा अभी भी थोड़ा सा बेयरिशनेस रहेगा जब तक ये इंबैलेंस कवर अप नहीं होगा, तो तब तक के लिए मैं मार्केट को टॉप में सेल करना ही पसंद करूंगा। अच्छा, एक बार निफ्टी देख लेंगे हम, और बैंक निफ्टी का एक्सपायरी भी है वेडनेसडे को, तो ठीक से ट्रेड कीजिएगा। अगर कुछ समझ में नहीं आए तो बारह साढ़े बारह बजे के बाद कुछ अगर ट्रेंडिंग सेटअप देखने को मिले तो हम कर सकते हैं। मतलब साढ़े बारह बजे तक मार्केट एक रेंज में रह गया, उसके बाद निकल रहा है तो हम देख सकते हैं, बिकॉज बहुत दिनों से ट्रेंडिंग डे आया नहीं, हो सकता है एक्सपायरी के दिन ही आ जाए, और एक्सपायरी के दिन ट्रेंडिंग डे आ जाएगा तो पैसा ही पैसा है। एनीवे, थोड़ा सा अब निफ्टी देख लेते हैं। एग्जैक्टली निफ्टी आज एफवीजी से घूम गया, इतना तक घूमना एक्सपेक्टेशन था, लेकिन इतना टाइम बिताया, वीकनेस तो शो किया, ये टाइम बिताने में भी एक वीकनेस शो किया है, लेकिन कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन मेरा था कि ट्रेंडिंग हो जाएगा, वेराज वो साइडवेज हो गया सेकंड हाफ में। ठीक है, कोई बात नहीं, एफवीजी से ही घुमाए तो इसलिए बोलता हूँ कितना पावरफुल ये सारे चीजें, फेयर वैल्यू गैप्स, इंबैलेंसेस, ये सब प्राइस का एडवांस लेवल है। कहां से घुमा है देखिए, बिल्कुल एफवीजी से घुमा है। एफवीजी वाला सेटअप भी कोई एक्टिवेट करता है शायद वन इस टू वन मिलेगा, अच्छा सेटअप नहीं है मैं बात कर रहा हूं, लेकिन आपको बता देगा प्राइस कहां तक जा सकता है। देखिए हमेशा सेटअप के ऊपर फोकस मत कीजिए, प्राइस के ऊपर फोकस कीजिए। तो प्राइस अंडरस्टैंडिंग आपको बहुत इंपॉर्टेंटली जानना पड़ेगा। एफवीजीज, इंबैलेंसेस, आपका, आपका कोई भी माइनर सा चौच, मेजर सा चौच, ओबीज, बुलिश, कुछ भी, कुछ भी प्राइस के साथ अगर आप दोस्ती करेंगे तो प्राइस आपको सब कुछ बता देगा एट द प्रायर, मतलब पहले वो क्या कर सकता है। जैसे एफवीजी से आया, यहाँ पे साइडवेज हो रहा है, हमारा एक्सपेक्टेशन वैसे ही रहेगा कि जैसे ये सारे लिक्विडिटीज के नीचे निफ्टी रहेगा, निकलेगा, मैं यहाँ पे फिर से शॉर्ट करूंगा डे हाई का एसएल देके, ये वाला स्विंग का एसएल देके, और टारगेट मेरा ये लिक्विडिटी तक का रहेगा ये निफ्टी में। अच्छा, अब मान लेते हैं फ्लैट ओपन होकर ऊपर गया, देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पे डब्ल्यू सोच के हड़बड़ी कर देंगे, ये वाला गलती मत करना, ये एक लिक्विडिटी पड़ा हुआ है यहाँ पे, मैं इसको मार्क भी कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये एक लिक्विडिटी पूल पड़ा हुआ है। अगर इनकेस मान लेते हैं निफ्टी फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद लेवल है 19,461, इसके ऊपर निकलता है तो तुरंत वहां पे बाई मत कीजिएगा, बुल ट्रैप हो सकता है। नेक्स्ट कैंडल अगर तुरंत रेंज में घुस जाएगा, मैं वहां पे शॉर्ट करके डे हाई का एसएल देके फेयर वैल्यू का लोअर जोन तक फर्स्ट टारगेट, उसके बाद लिक्विडिटी तक का ट्रेल करता चलूंगा। ये एक बुल ट्रैप हो सकता है, लिक्विडिटी ग्रैब मिल जाएगा, वो सेटअप, वो सेटअप में भी काम करूंगा। अच्छा, कब हम ड्रास्टिकली रॉन्ग हो जाएंगे, यहाँ से रिएक्शन के बाद अगर फिर से price action बना रहा है, एक बार रिएक्शन तो दे देगा, एक बार रिएक्शन तो दे देगा, जैसे रिएक्शन देने के बाद फिर से price action बनाएगा तो मैं वहां पर एक बार हल्का क्वांटिटी बाई कर सकता हूँ डे हाई तक का टारगेट के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा निफ्टी में फ्लैट ओपन के ऊपर का। फ्लैट ओपन के नीचे का हमने बात कर लिया, ऊपर का हमने बात कर लिया। अब हम देख लेते हैं गैप अप या गैप डाउन पे। इन केस अगर गैप अप ओपन होता है मैं थोड़ा सा इग्नोर करूंगा सेकंड हाफ तक, बहुत बड़ा गैप अप पे आ, कोई प्रॉफिट बुकिंग सेटअप आएगा तो ठीक है, अदरवाइज मैं थोड़ा इग्नोर करूंगा। और इन केस अगर गैप डाउन ओपन होता है फेयर वैल्यू गैप के नीचे, similar kind of story bank Nifty में फोकस करूंगा, क्योंकि कुछ करने जैसा होगा नहीं, बिकॉज एक मूवमेंट हो चुका होगा। उसके बाद मैं ट्रेंडिंग सेटअप ढूंढूंगा बारह साढ़े बारह बजे के बाद। तो वेडनेसडे वाला दिन थोड़ा सा टैक्टिकल डे हो सकता है, थोड़ा सा you know confusing day हो सकता है, ध्यान से ट्रेड कीजिएगा। एक्सपायरी है, कुछ समझ नहीं आया तो वेट कीजिए, पॉसिबिलिटीज होगा कि हम लाइव में आएंगे और 12 बजे के बाद कुछ सेटअप ढूंढने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो do like share and subscribe. नीचे INSTAGRAM, TELEGRAM और कोर्स का लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार जुड़ जाइए, देखिए प्राइस का अंडरस्टैंडिंग को समझिए, प्राइस कैसे बिहेव करता है सब कुछ जान लीजिए, उसके बाद प्रॉपरली ट्रेडिंग करियर में आइए। सेटअप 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 ना ढूंढते हुए प्राइस के साथ दोस्ती कीजिए, एडवांस प्राइस एक्शंस पर रीडिंग कीजिए, smart money concept, institutional price action पे जाइए और मजा देखिए मार्केट कितना ईजी लगने लगता है तब, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, take care and bye bye and once again happy Diwali.